शिक्षा का आधिकार मुझे भी दिया जाए मैं उसकी लिक्षा करना चाहती है इस लड़की का नाम दीपा है दीपा उस शरनार्थी परिवार की बेटी है जिसने पाकस्तान में रहते हुए अपनी आखों में डॉक्टर बनने का खौप देखा था लेकिन पाकस्तान में अपने सपने को नाकाम्याब होता देख दीपा के परिवार ने भारत का रुख कर लिया मगर भारत में वी जब उसके सपनों के पंक तूटने लगे तो उसने सरकार से गुहार लगाई और बेटी के इस गुहार के समर्थन में राजस्थान तक की टीम ने बुधवार को इस बेटी की बात सरकार तक पहुचाने का बीड़ा उठाया टीम राजस्थान तक पर खबर को प्रमुक्ता से दिखाते हुए हमारे एडिटर शनत कुमार ने प्रदेश के शिक्षा मंत्री से दीपा की पढ़ाई जारी रखने की बात रखी तो सुनिये उन्होंने क्या कहा पाकिस्तान से आएक हिंदू लड़की की राजस्थान माधिमिक शिक्षा बोर्ड ने परिक्षा में बैटने से मना कर दिया लोटा दिया हमारे साथ हैं राजस्तान के शिक्षा मंत्री गोविन सिंग दूटासरा उन से बात करते हैं सिर्फ क्या मामला था क्यों लोटाया गया और आप क्या करते हैं तो यह जो बच्ची आई थी इसका आमने पता लगाया तो हमने पाकिस्तान दूतवास को लिखा है कि इसका जो दस्मी में क्या सहलेवस राह है जिससे हम बार्मी में इसको बटा सकें फिर भी हमने बच्ची के बवश्य को ध्यान में रखते हुए मानने मुक्यमंत्री जी की मंस्या है कि कोई भी बच्ची अपनी बवश्य का निर्मान करती है तो उसके लिए चूट होनी चाहिए तो हमने ये तैक किया है कि उस बच्ची को हमें एकजाम बार्मी की मादे में एक शिक्सा बोट की दिलाएंगे चाए पाकिस्तान एमबेसी का कुछ भी जबाब आए आपने ये अधिकारियों को बता दिया कि बच्ची को बैठर निर्मान करते है तो हम लोग देंगे चाहिए वो कहीं से सेले बस उसका क्या हुआ क्या नहीं वा उस मिसे में हम नहीं जाना चाहते लेकिन बच्ची को एकजाम जिलाएंगे दरसल दीपा 11 तक की पढ़ाई कर पाकस्तान में भारत आई है और जब भारत में वो बारवी की परिक्षा देना चाहती थी तो राजिस्थान मादमिक सिक्षा बोड ने उनका फॉर्म रिजक्ट कर दिया था राजिस्थान तक की टीम ने दीपा को नियाय दिलाने के लिए मुहीम शुरीखी और खबर दिखाई राजिस्थान सरकार के 2012 के आदेश हैं कि इस तरह के मामले में पढ़ाई नहीं रोकी जा सकती है मगर इसके बाउजूद राजिस्थान मादमिक सिक्षा बोड ने फॉर्म रिजक्ट कर दिया मामला सामने आते ही मुख्यमंतरी अशोग गैलोत ने सिक्षा मंतरी को निर्देश दिया कि दीपा की पढ़ाई जारी रखी जाए और उसे परिक्षा में बैटने दिया जाए सरकार की ओर से दीपा को मिले आश्वासन के बाद दीपा ने सरकार का शुक्रिया करते हुए अपने सपने को साकार होने की बात कही है हम उमीद करते हैं कि दीपा की तरह अगर कोई और भी होगा जिसकी पढ़ाई इस तरह से रुक रही होगी वो अपनी आवाज उठाएंगे और सरकार उनकी गुहार सुने की ब्यूरा रेपोर्ट राजिस्तान तक झाल